सो हेलो और वेल्कम गाइस माई यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो डाला था अपने इस एम्प्लिफाइर के उपर ये देखिए ये है मेरा एम्प्लिफाइर इसके उपर मैंने कुछ वीडियो बनाया था कि इसका वैलूम जो ह तो एक हमारे सस्क्राइबर भाई है जा डीजे सूरज ऐसा उनका चैनल का नाम है उन्होंने बोला कि आप सेंसेविटी को एक बास सेट करके देखो सायद उसी का प्रॉब्लम होगा ऐसा करके तो चलिए मैं भी अपना जो एम्प्लिफाइर है वो लाइव आप लोग के साम यह जो एम्प्लिफाइर है वो यूस कर रहा हूं तो इसे देखता हूं कि क्या यह मेरा एम्प्लिफाइर सही होता है कि नहीं और आप लोग को भी दिखाऊंगा अगर सही हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है उसी का प्रॉब्लम है पता चल जाएगा अगर सही नहीं हो और ऐसे ये बहुत भारी है आके लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल डीजे राज़क के डवलो डी को डीजे इस रिलेटेड वीडियो देखने के लिए और यह जो घंटी है उसे आल पे सेट कर लें सबसे पहले वीडियो देखने के लिए एंड वीडियो को लाइक करें से इसको इधर रख देते हैं साइड में के लिए यह भी निकाहता हूं कि यह अपना कीड है इसको मैं पूरा वाइरिंग कर लेता हूं उसके बाद आप लोगों को दिखाता हूं फिर इधर से सारा कुछ कनेक्शन कर दिया यहां पर लेपट अपलोग आ दिया और यहां पर इसको मैंने जीरो डीवी पर सेट भी कर दिया यह एक क्रॉस और अगरा सब चीज ठीक है अब मैं आप लोगों को दिखाता हूं साइद इधर से लाइट मैं आन कर लेता हूं और यह जो सेंसिविटी आप देख सकते हो सेंसिविटी है अभी सेवन सेवन फाइब वी पर यहां पर अभी हम लोग देखते हैं कि आपरेट करके देख रहूं भाए अभी क्या है और कैसा चल रहा है मैं आप लोगों को दिखाता हूं ठीक है तो अभी आप लोग देखिएगा भी मैं गाना चालू कर रहा हूं देखना यह देखिए आप लोग यह देखिए यहां पर आप लोग देख सकते हो यहां पर तीन लाइट जर रहा है तो यहां पर दो लाइट जर रहा है अब मेरे को उसको ठीक करने के लिए इसको क्या करना पड़ेगा इतना कम करना पड़ेगा यह देखो यह देख तो सुरज जी अपना ये थे, हम लोग भी वैसी करते हैं, और इसको sensitivity को कम करते हैं, और इसके बाद मैं आप लोग को बताऊंगा कि थोड़ा सा हम लोग को problem क्या आएगा, तो अभी हम लोग इसको बंद कर लेते हैं, अपना volume और उसके बाद sensitivity को हम लोग छेड़ते हैं, पर रखता हूं मैं और उसके बाद 32 पर करेंगे फिर क्या होता है देखते तो अभी मैं फिला इस पेंड से कर रहा हूं तो यह हो गया 36 पे अब बजा रेके देखते हैं कि ये बराबर चर रहा है कि अगर चर रहा होगा ठीक है हम लोगों का एंप्लिफायर अगर नहीं चर रहा होगा तो एंप्लिफायर में दिख रहा है ये देखिए अभी भी आप लोग देख सकते हो दोनों का जो लाइट है वो सेब नहीं जर रहा है ये देखो ये देखिए तो वो sensitivity का problem नहीं है ये देखिए अभी तक ये वाला इसमें चर रहा है और ये वाला first light जा रहा है ये देखो ये देखो तो वो sensitivity का problem नहीं है वो amplifier का है अभी हम लोग और कम करते हैं इसका जो माइनस 36 में था उसको और हम लोग 32 में करते हैं तो ये है तो इसको हम लोग कर दे हैं 32 में ठीक है 32 में करके देखते हैं अब क्या होता है ये देखिए तो आप लोग हम लोग इसे 32 में कर दी हैं अब मैं volume खोल रहा हूं और देखते हैं की कैसा चर रहा है की नहीं ये हो फिर भी इसमें डिफरेंस है उपर सेकेंड वाला चर रहा है और नीचे नीचे अब इसको मैं जब फाइब में यह देखना अब इसके लेबिल से लाने के लिए मैं इसको कम करूंगा ठीक है यह देखो अब यह लगभक सेम जार रही है देखो तो बारा पाइंग कम करने पर यह जो है दोनों सेम जार रही है देखो दिखाई दे रहा है तो यह सेंसिवीटी का प्राबलम नहीं है मेरे ख्याल से आप लोग बताइए यह किसका दिक्कत है अभी यह वाला थोड़ा सा जादा जार रहा है इसको अभी और एक पाइंट कम करना पड़ेगा यह देखो आप अब देख सकते हैं आप लोग मतलब यह सेंसिवीटी का प्राबलम नहीं है यह उसीच का प्राबलम है यह वैल्लूम का ही प्राबलम है यह देखिए अभी अभी यह वाला ज्यादा हो जादा हो यह तो इसको हम लोगों को और एक पाइंट बढ़ाना पड़ेगा उसके ले हैं तो गाइस यह एंपलिफायर सेंसिवीटी का नहीं है यह इसके अंदर ही खराबी है इसको मेरे रिपेर कराना पड़ेगा अगर आप लोग एंपलिफायर रिपेर वगेरा करते हो तो आप लोग कमेंट करो कि दिक्कत क्या है मैं उसको रिपेर कराऊंगा और उसके उप सेंसिवीटी कम कर देते हैं हम लोगों को आउटपूट थोड़ा सा कम मिलने लगता है देखिए अभी अभी जब मैं सेंसिवीटी आन था तो उससी वाल रूम पर यहां तक हम लोगों को मानेस टेंड भी तक मिर रहा था लेकिन अब कम हो गया यह देखो तो यह भी दिक्क हुआ है झाल